आज मैं गुजिया की रेसिपी आप लोग के साथ शेयर करूँगी। ये बहुत सिंपल तरीके से और बहुत टेस्टी गुजिया बन के तैयार होगी हमारी। इसके लिए मैंने एक कटोरी चीनी ली है और इसको मैंने पीस लिया है मिक्सी में और एक नारियल लिया है जिसे मैंने कट कर लिया और मिक्सी में इसे दरदरा पीस लिया है। ये देखिए। और इसके बाद मैंने एक किलो खोया लिया है जिसे मैंने भून लिया है और एक बर्तन में इसको ट्रांसफ़र करेंगे। 300 ग्राम मैंने खोया जो है इसमें डाल दिया है और जो नारियल था वो भी हम इसमें मिक्स कर देंगे। थोड़ा मिलाएँगे, फिर बाद में और मिला देंगे इसे। अभी मैं इसमें चीनी डालूँगी। चीनी भी हम थोड़ी सी अपने टेस्ट के हिसाब से डालना है। और मैंने जो नारियल है वो भी अब इसमें मिक्स कर दूँगी। जो बचा हुआ नारियल था इसे भी मिक्स कर दूँगी। और थोड़ी चीनी और मिलाऊँगी इसमें। और तीन चम्मच मैंने चिरौंजी डाली है, वो भी भून के डाली है मैंने इसे। और इसमें जो नारियल है, अगर ज़्यादा टाइम के लिए हमें गुजिया रखनी है तो नारियल को हल्का सा भून लेना है। पाँच एक मिनट के लिए हमें भूनना है नारियल, तब डालना है। मैंने इसमें भूना नहीं है नारियल। और इसमें हम, मैंने आधा किलो मैदा लिया है। ये चार चम्मच मैंने देसी घी डाला है इसमें और इसे मिला लेंगे। इसके बाद तीन चम्मच और मैंने देसी घी डाला है और इसे मिक्स करेंगे। और इसे देखेंगे कि हाथ में मुट्ठी ऐसी बन जा रही है तो ये सब जो हमारा परफेक्ट बन गया है। अब इसमें हम पानी डाल के इसे एक अच्छा सा डो बना लेंगे। इस डो में मेरा आधा ग्लास पानी लगा है। ये देखिए, एक अच्छा सा डो बन गया हमारा। इसके बाद हम इसकी छोटी छोटी लोग बॉल्स बना लेंगे और हम इसको बेलेंगे। बेलने के बाद जो गुजिया कटर होता है उसमें रखेंगे इसे और इसके किनारे जो है मैंने पानी लगा दिया है और इसे भरेंगे और इसे बना देंगे हम।
देखिए हमारी गुजिया बन के तैयार हो गई है। अब ऐसी मैंने दूसरी भी ऐसी कर दी है। इसमें पानी लगाएँगे। पानी लगाने के बाद इसमें स्टफिंग भरेंगे, प्रेस करेंगे और इसके जो किनारे हैं इसे भी हाथों से ऐसे करके निकाल लेंगे। और ये गुजिया हम बना रहे हैं इसे हम एक कपड़े में फैलाएँगे और इसे ढकते जाएँगे। अब मैंने तेल जो गरम करने रख दिया था इसमें मैं फ्राई कर लूँगी। और जो हम फ्राई करेंगे उसे मीडियम गैस पे फ्राई करेंगे। ये देखिए हमारी गुजिया बनके तैयार हो गई है। वही मैं तोड़ के दिखाती हूँ इसको। ये देखिए गुजिया भी पूरी भरी हुई है और बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी ये खाने में भी। बहुत सिंपल तरीके से बनाई है मैंने।